वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन इस साल अंतरिम बजट पेश करने वाली हैं। लेकिन इसके पहले 2024 का बजट आए, हम जान लेते हैं कि पिछले साल यानी कि 2023 के बजट में इनकम टैक्स से जुड़े क्या ऐलान थे। एक्सपर्ट्स का कहना है कि अंतरिम बजट होगा, लिहाजा इसमें इनकम टैक्स के मोर्चे पे कोई बहुत बड़े ऐलान की उम्मीद नहीं है। फिर भी वित्त मंत्री टैक्स पेयर्स को कुछ राहत दे सकती हैं। अप्रैल मई में लोकसभा के चुनाव होने वाले हैं और केंद्र में नई सरकार बनेगी। इसके बाद पूर्ण बजट पेश किया जाएगा और उस पूर्ण बजट में सरकार छूट का ऐलान कर सकती है। लेकिन इससे पहले हम आगे बढ़े जान लेते हैं कि 2023 में निर्मला सीतारमण ने इनकम टैक्स से जुड़े कौन से बड़े ऐलान किए थे। निर्मला सीतारमण ने 1 फरवरी 2023 को अपने बजट भाषण में कहा था कि इनकम टैक्स की नई रिजीम में स्लैब्स की संख्या छह से घटा के पाँच कर दी गई है। उन्होंने नई टैक्स रिजीम में बेसिक टैक्स एग्जम्पशन की लिमिट ढाई लाख रुपए से बढ़ा के तीन लाख रुपए कर दी थी। इसका मकसद इसे अट्रैक्टिव बनाना था। सरकार ने 2020 में इनकम टैक्स की नई रिजीम शुरू की थी, लेकिन इसमें टैक्स पेयर्स ने ज़्यादा दिलचस्पी नहीं दिखाई, जिसके बाद सरकार को इसे अट्रैक्टिव बनाने के लिए बदलाव करना पड़ा। नई रिजीम डिफ़ॉल्ट टैक्स रिजीम होगी। दूसरा फैसला ये था। वित्त मंत्री ने कहा था कि इनकम टैक्स की नई रिजीम अब डिफ़ॉल्ट टैक्स रिजीम होगी। इसका मतलब ये है कि अगर टैक्स पेयर इनकम टैक्स की पुरानी रिजीम का इस्तेमाल करना चाहता है तो उसे ये बताना होगा। अगर टैक्स पेयर इसके बारे में कुछ नहीं बताता या कोई डिक्लेरेशन नहीं देता तो वो ऑटोमेटिक नए टैक्स रिजीम में चला जाएगा। पिछले साल ऐलान की गई तीसरी सबसे अहम बात ये थी कि रिबेट के लिए इनकम लिमिट बढ़ाई गई थी। वित्त मंत्री ने अपने बजट भाषण में कहा था कि नई टैक्स रिजीम में सालाना सात लाख रुपए तक के इनकम वाले टैक्स पेयर्स को कोई टैक्स नहीं चुकाना होगा। इसके लिए उन्हें रिबेट की सीमा सालाना पाँच लाख रुपए से बढ़ा करके सात लाख रुपए कर दी गई थी। इनकम टैक्स की पुरानी रिजीम में ये रिबेट नहीं बढ़ाई गई थी। ये सिर्फ़ नए टैक्स रिजीम में ही बढ़ाई गई थी। पुरानी रिजीम में आज भी सिर्फ़ पाँच लाख रुपए के सालाना इनकम वाले लोगों को ही ये छूट मिलती है। नई टैक्स रिजीम में भी स्टैंडर्ड डिडक्शन का फ़ायदा। वित्त मंत्री ने इनकम टैक्स के नए रिजीम का अट्रैक्शन बढ़ाने के लिए बड़ा ऐलान किया था। उन्होंने कहा था कि स्टैंडर्ड डिडक्शन का फ़ायदा अब नए टैक्स रिजीम में भी मिलेगा। उसके बाद सालाना पचास हज़ार रुपए के स्टैंडर्ड डिडक्शन का फ़ायदा पुराने और नए दोनों टैक्स रिजीम को मिलने लगा। ये फ़ायदा सिर्फ़ नौकरी करने वाले लोगों और पेंशनर्स को ही मिलता है। 2023 के बजट में इनकम टैक्स से जुड़ा पांचवा ऐलान था लीव इनकैशमेंट टैक्स की एग्जम्पशन लिमिट बढ़ना। वित्त मंत्री ने गैर सरकारी एम्प्लॉयज़ के रिटायरमेंट पे लीव इनकैशमेंट टैक्स एग्जम्पशन की लिमिट तीन लाख रुपए से बढ़ा के पच्चीस लाख रुपए कर दी थी। साल 2002 में तीन लाख रुपए के टैक्स एग्जम्पशन की लिमिट तय की गई थी। उस वक्त देश के प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी थे।